सबको नमस्कार कल बीज तारिक है और केंद्र सरकार के दिशानिर देशों के नुसार कल से उन-उन ख्षित्रों में जहाँ पे करोना का असर कम है या करोना नहीं है वहाँ पे लोक्डाउन के शर्तों में थोड़ी धिल दी जा सकती है तो हम सब लोगों को बैठके ये सोचना है कि कल से क्या धील दी जानी चाहिए और अगर धील दी जानी चाहिए तो कितनी धील दी जानी चाहिए केंदर सरकार का कहना है कि जो होट स्पोट हैं और जो कंटेनमेंट जोन्स हैं उनमें धील फिलहाल नहीं दी जानी चाहिए क्योंकि वहाँ पे स्थितियां खराब हैं और अपने को कंट्रोल करने की ज़रूर्ट है दिल्ली में 11 जिले हैं, दिल्ली के 11 के 11 जिले होट स्पोर्ट देक्लेर किये गए हैं, तो केंद्र सरकार के मताविक तो सभी कंटीनमेंट जोन्स में धील नहीं दी जा सकती। हमने दिल्ली सरकार में अपनी भी एसेस्मेंट की, पिछले कुछ दिनों में मैंने कई एक्सपर्ट से बात की, लोगों से बात की और उन सारी चर्चाओं का जो नतीजा निकला वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। पिछले कुछ दिनों से दिल्ली में कोरोना के केसेज में बढ़ोतरी होनी शुरू हूई है। हमने टेस्ट भी ज्यादा करने चालो की हैं, पिछले कुछ दिनों हमने काफी टेस्ट की हैं दिल्ली के अंदर। और करोना के केसेज में बढ़ोतरी भी चालो हुई है। कल हमारे पास 736 केसेज के टेस्ट की रिपोर्ट आई। उन 736 में से 186 करोना के मरीज निकले। जाने कि 25 परसेंट लोग करोना के मरीज निकले। 186 तो काफी ज्यादा है। ये 186 के 186 सभी asymptomatic हैं। इनमें किसी में भी symptoms नहीं है। किसी को बखार नहीं है। किसी को खासी नहीं है। किसी को सांस की शिकायत नहीं थी। उनको पता ही नहीं था कि उनको करोना है। उनको पता ही नहीं था कि वो करोना लेके घुम रहे हैं इधर उदर, ये और भी खतरनाग बात है, कि करोना फैल चुका है, बहुत सारे लोग करोना लेके घुम रहे हैं, और ये बिमारी ऐसी है कि किसी को पता भी नहीं चलता है कि मुझे बिमारी हो गई है कई बार, symptoms नहीं आते, बिमारी हो जाती है, किसी आदमे का immune system strong है और वो घुमता रहता है, वो पता नहीं कितने लोगों को कर देता है तो ये 186 लोग अपनी अपनी जिंदगी में घुम रहे थे, इनमें एक विक्ति से जब हमने बात की है, उसने बताया जी मैं फलाने फलाने food center में खाना रोज देते हैं, lunch और डिना, वो किया था है जी मैं पिछले कुछ तिनों से रोज सरकार के food center में जा के खाना बटवाने का काम कर रहा था, आप सोचो उसने वहां कितने लोगों को infect कर दिया होगा, तो मैंने आज ही आदेश दिया हैं, उस food center में जितने लोग आते हैं, मैं assume कर रहा हूँ कि डेली वोई वोई लोग आते होंगे एक center में खाना खाने के लिए, उन सब की rapid testing करवाएंगे, जितने भी लोग आते हैं, और दिल्ली में जितने भी हमारे food centers हैं, उन सभी food centers में खाना बांटने वाले सभी volunteers का और करमचारियों का, हम rapid testing कराएंगे, तो इसे ये दिखता है कि दिल्ली के अंदर strength फैलना चालू हो गया है, रोज containment zones बढ़ते जा रहे हैं जहां पर operation shield लागू किया जाता है, आज की date में 77 containment zones बन गए हैं दिल्ली के अंदर, हमने containment zones में random testing कराई थी, कहीं से 200 का sample लिया, कहीं से 100C का sample लिया, कहीं से, वहां पर random testing कराई थी, वहां पर निकल के आया कि कुछ containment zones जहां पर लोगों ने बात मानी, लोगों ने अनुशासन का पालन किया, लोग अपने अपने घरों में रहे, वहां पर एक भी नया case नहीं आया, लेकिन जहां लोग लोग तो लोग एक दूसरे के घर में जाते रहते हैं, लोग नहीं मानते, काफी उनको मनाने की कोशिश की जाते है, सक्ति करने की कोशिश की जाते है, लेकिन कई कई जहें लोग नहीं मानते, जैसे मैं निकल आपको जहांगीरपुरी का उधारन दिया, जहांगीरपुरी क एक गली, उसके अंदर एक ही परिवार के कई सारे घर थे चाचे, मामे, ताय, ताय, यह सब उनमें एक ही परिवार के 26 केस पॉजिटिव निकले क्योंकि वो माने ही नहीं कंटेन्मेंट जोन होने के बावजूद वो एक दूसरे के घरों में जाते रहे तो जहाँ जहाँ कंटेन्मेंट जोन में लोगों ने बात मानी है वहाँ एक भी नई केस नहीं मिले और जहाँ लोगों ने बात नहीं मानी वहाँ पर कुछ कंटेन्मेंट जोन में कई नई केस निकल के आए हैं तो एक चीज तो यह है कि दिल्ली में करोना तेजी से फैल रहा है पर अभी स्थिती नियंत्रन के बाहर नहीं है स्थिती नियंत्रन में है स्थिती चिंता जनक है पर घबराने की ज़रूरत नहीं है अपने को सबको अनुशासन में रहके इसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है आज दिल्ली में टोटल 1893 केस हैं मोटा मोटा 1900 केस हैं 1900 में से 26 आईसीओ में हैं और 6 वेंटिलेटर पे हैं लगबग 43 लोगों की मौत हो चुकी है 26 आईसीओ में है 6 वेंटिलेटर पे हैं आप सोच के देखो कि अगर लॉगडाउन नहीं होता तो क्या होता दूसरे देशों का जो हाल है भगवान ना करे अगर ऐसा अपने देश में होता अगर लॉगडाउन ना होता मानलो 3,000 लोगों को आईसीओ की जूर पढ़ जाती मानलो 2,500 लोगों को वेंटिलेटर की जूरूर पढ़ जाती है और जादा लोगों को यतने तो आईसीओ ही नहीं थे यतने तो वेंटिलेटर ही नहीं है इटली में, स्पेन में, अमरीका में यही देखने को मिल रहा है कि आईसीओ कम पढ़ गए, वेंटिलेटर कम पढ़ गए, अस्पताल की विवस्थाएं कम पढ़ गए सडकों के उपर, अस्पताल के बाहर लोग पढ़े हुए हैं जिनको इलाज नहीं मिल पारा अगर लोग डाउन नहीं होता तो स्थिती ऐसी हो सकती थी लोग डाउन की वज़े से, केसिस कम हैं फिलहाल आज दिल्ली में पूरे देश की दो प्रतिशक जन संख्या रहती है लेकिन पूरे देश के जितने कोरोना के मामले हैं उसका बारा परसेंट मामले करोना की दिल्ली में है क्यों? दिल्ली देश की राजधानी है इसलिए दिल्ली को करोना की सबसे मुश्किल लड़ाई इस टाइम दिल्ली लड़ रही है पिछले दो ढ़ाई महीने के अंदर विदेशों से जितने लोग आए वो ही लेके आए कोरोना विदेशों से अपने देश में तो था नहीं जितने विदेशों से लोग आए सबसे जादा लोग दिल्ली में आए क्योंकि दिल्ली देश की राजधानी अंतराष्ट्रे एरपोर्ट और भी कई जगे है लेकिन सबसे ज़्यादो लोग यहां आते हैं सबसे ज़्यादो लोग यहां आए उनको हमने कोरेंट टाइम में रखा लेकिन उसके पहले नहीं रखा था बाद में आई गाइडलाइन्स तो सबसे ज़्यादा मार दिल्ली को बरदाश्ट करने पड़ी मरकस के अंदर जो इंसिडेंट हुआ उसका भी सबसे जदा मार दिल्ली को बरदाश्ट करनी पड़ी इसे दिल्ली पे सबसे बड़ी जिम्मेदारी पड़ी तो आज जब ये निरने अपने को लेना है कि कल से कुछ ढिलाई देनी है कि नी देनी मैं भी देना चाहता हूँ दिलाई इतनी सक्ती बड़ी मुश्किल हो जाती है कैसे लोगों का गुजारा चलेगा कैसे लोगों की रोजी रोटी चलेगी कैसे लोगों का घर चलेगा लोग बहुत मुश्किल में है बच्चों के स्कूल बंद है हम भी ढिलाई देना चाहते हैं लेकिन ढिलाई देना बड़ा असान है और ढिलाई दे दी और सिती बहुत खराब हो गई और उसके बाद अगर ICU कम पढ़ गए और अस्पताल के बेड कम पढ़ गए और वेंटिलेटर कम पढ़ गए और ऑक्सीजन कम पढ़ गई और पता नही अपने दिल्ली वासियों के जिन्दीगी का खयाल रखते हुए, सब की सेहत का खयाल रखते हुए, कि फिलहाल लॉकडाउन की शर्तों में कोई धिलाई नहीं दी जाएगी, एक हफते के बाद फिर से हम सारे एक्सपर्ट्स के साथ बैठके, सब के साथ बैठके, इस पे पड़ी, तो उसके बाद धिलाई दे सकते हैं, लेकिन फिलहाल दिल्ली में किसी तरह के कोई धिलाई नहीं दी जा रही है, नमस्ता.